सम नंबर फाइव स्टूडेंट्स हम चालू कर रहे हैं। सम नंबर फाइव में ध्यान रखना है, उससे पहले करने से पहले एक छोटी सी आइडेंटिटी डिस्कस कर लेते हैं। इसमें आइडेंटिटी कुछ इस तरह है, x प्लस एच का होल क्यूब, होल क्यूब है पूरे का। तो आप बोलोगे सर इसके फैक्टर कुछ इस तरह पड़ेंगे, x का cube plus three x square h plus three x h square plus आखिर में होगा h का क्यूब। यहाँ तक समझ में आया? जैसे ये फैक्टर आपके क्लियर होंगे तो सम बहुत इजी हो जाएगा। अभी हम सम करना शुरू करते हैं। तो सम में इंफॉर्मेशन क्या क्या दे के रखी हुई है वो देखते हैं। हमें एफ ऑफ एक्स दिया हुआ है एक्स क्यूब, आपने बोला सर समझ में आ गया। इसके बाद अभी वैल्यू पुट करनी है x में क्या, x प्लस एच, क्या पुट करनी है, x प्लस एच। तो आप लिखोगे सर यहाँ लिखो x प्लस एच का होल क्यूब। जैसे ही मैं लिखूंगा तो कई बच्चे बोलेंगे सर ये तो अभी हमने लिखा, यही फॉर्मूला अप्लाई करनी है। परफेक्ट, यही अप्लाई करनी है। X cube plus three x square h plus three x h square plus h cube. जैसे ही ये होता है उसके बाद हम लिख सकते हैं, वैल्यू पुट कर सकते हैं। अभी आगे जा सकते हैं हम। तो सबसे पहले हमें यहाँ देखना है कि limit x tends to zero दिया हुआ है, उसका मतलब क्या है कि कॉमन क्या निकलेगा, खाली h निकलने वाला है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में से। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिखना लिमिट x, x नहीं है, ध्यान रखना है h है, h tends to zero. x plus h की जगह हम क्या लिखेंगे, ये आखिरी answer x cube plus three x square h, यहाँ पे लिखेंगे three x h square plus h square. इसके बाद हम आगे जाएंगे तो आप बोलोगे सर एफ ऑफ एक्स क्या लिखना है, एफ ऑफ एक्स है कितना, एक्स क्यूब, और साइन कौन सी रखनी है, माइनस की। नीचे क्या लिखेंगे, एच का एच ही। आगे चलते हैं, limit h tends to zero लिखने से पहले अभी थोड़ा ध्यान से करते हैं। यहाँ शांति से आप देखोगे ना, एक्स क्यूब और एक्स क्यूब, ये माइनस है ये प्लस में है, तो ये दोनों भाई साहब आमने सामने कट हो जाएंगे। शांति से देखोगे तो इसमें भी h कॉमन निकल सकता है, इसमें भी एक h है और इसमें भी है। तो हम h को कॉमन निकाल रहे हैं, तो h को कॉमन निकालते ही रहेगा क्या, थ्री एक्स स्क्वायर, इसकी बात हुई, अभी इसकी बात हो रही है। इसमें से कॉमन निकलेगा तो थ्री एक्स एच रहेगा और इसमें से क्या रहेगा, एच स्क्वायर रहेगा। जैसे ही ये स्टेप होता है हमारा समझ लो नाइन्टी परसेंट सम हो गया। नीचे लिखेंगे एच, एच और एच कट हो गया, तो आप बोलोगे सर बचा क्या, तो न्यूमरेटर में जो दिख रहा है वही बचा है, बाकी तो कुछ बचा नहीं है। तो हम लिखना शुरू करते हैं, उसमें वैल्यू पुट कर रहे हैं, तो वैल्यू पुट करते ही नीचे आ जाओ, तो आप बोलोगे sir three x square as it is रहेगा। क्यों एक्स की जगह वैल्यू पुट नहीं की, तो बच्चा बोलेगा कि सर यहाँ पे देखो एक्स टेंस टू जीरो है, क्या है, x tends to x tends to zero है। तो हमने यहाँ लिखा x का x, h की जगह ज़ीरो लिख दिया, h की जगह क्या लिखोगे बच्चों, ज़ीरो। जैसे ये भाई साहब ज़ीरो के साथ खड़े रहेंगे तो हो जाएंगे ज़ीरो, यहाँ पे भी ज़ीरो और थ्री एक्स स्क्वायर। हमारा फाइनल आंसर फिफ्थ का आएगा थ्री एक्स स्क्वायर, जो हमारा फाइनल आंसर आ गया। I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। बच्चों कहीं पे भी ऐसा लग रहा है कि आपको स्पीड थोड़ी लग रही है तो थोड़ा आपको ध्यान रखना है, ये ऑलरेडी मैंने इलास्टेशन सारे करवाए, तो ऑब्वियसली थोड़ी स्पीड से जाऊंगा क्योंकि एक ही पॉइंट कभी कहीं पे भी इलास्टेशन नहीं करवाते। हमने खास फोकस ये वीडियो में ध्यान रखा है, क्लासेस में तो हम करवाते ही है ऑब्वियसली, लेकिन ये वीडियो लेक्चर में बहुत कम करवाते हैं, तो इसलिए हमने पूरा कवर वहाँ पे किया हुआ है। तो इसलिए थोड़ी स्पीड ज़्यादा लगे तो आप थोड़ा रिवाइंड करो, फिर से देखो, क्योंकि आपका कंसेप्ट पे कहाँ पे भी थोड़ा लैक है, इसलिए आपको स्पीड लग रही है। मिलते हैं अभी नेक्स्ट सेशन, मतलब नेक्स्ट पॉइंट में, सम नंबर सिक्स में।